Okay, so welcome to the channel of depth of biology. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं थर्ड सेमेस्टर की organic chemistry unit one benzene and its derivative. ठीक है, तो लेक्चर ध्यान से सुन लेना। अगर आपने ये लेक्चर ध्यान से सुन लिया तो मैं गारंटी देता हूँ लेक्चर में ये सब याद हो जाएगा और आपको किसी और लेक्चर की नीड नहीं होगी। तो बिना देर किए आ जाते हैं मेरी फोन की स्क्रीन पे और लेक्चर शुरू करते हैं।
ओके, तो आप आ गए हो मेरी फ़ोन की स्क्रीन पे। अपन चल रहे हैं ड्राइव में और ड्राइव में आज हम स्टार्ट करने वाले हैं benzene and its derivative. ठीक है, यह है unit one organic chemistry third semester. ठीक है, तो जिसने इस लेक्चर को ध्यान से सुन लिया, मैं गारंटी देता हूँ सब कुछ benzene, इसकी स्ट्रक्चर, इसके डेरिवेटिव, सब कुछ आपको लेक्चर में ही याद होगा, ये गारंटी मेरी। ठीक है, तो लेक्चर को ध्यान से सुन लेना और जिसने ये लेक्चर सुन लिया उसे किसी और लेक्चर की नीड नहीं होगी, ये भी गारंटी मेरी। तो चलो स्टार्ट करते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड से कि ऑर्गेनिक कंपाउंड होते क्या हैं। ऐसे कंपाउंड जो कि कार्बन एटम रखते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, organic compound. The compound which contain carbon are known as organic compound. जैसे सी एच फोर में कार्बन है, सी ओ टू में कार्बन है, सी डब्ल्यू एच में कार्बन है, तो कार्बन जिसमें भी होगा वो कंपाउंड कैसा होगा, organic compound, except one compound that is H C N, hydrogen cyanide. इसमें कार्बन होते हुए भी ये कैसा है, इनऑर्गेनिक, क्योंकि ये एक्सेप्शन है। ठीक है, तो अभी से एक्सेप्शन चालू हो गए हैं आपके, बस ये पहला और आखिरी है। अब देखो ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है, aliphatic compound, aromatic compound. Aliphatic compound भी दो तरह के, cyclic compound, non cyclic compound. Cyclic compound मतलब जहाँ से चला था घूम फिर के वापस वहीं पे आ गया, समझ रहे हो ना, जहाँ से स्टार्ट किया था घूम फिर के वापस वहीं पे आ गया। नॉन साइक्लिक कंपाउंड मतलब इधर चला मैं उधर चला, जाने कहाँ मैं किधर चला, किसी की टेंशन नहीं है उसको। ठीक है, जहाँ से स्टार्ट किया वो वापस वापस नहीं आएगा। ठीक है, तो साइक्लिक में तो ये देखो मैंने बना रखा है, जैसे ये कार्बन है, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, यहाँ से स्टार्ट किया घूम फिर के वापस यहाँ, यहाँ से स्टार्ट किया घूम फिर के वापस यहाँ, यहाँ से स्टार्ट किया घूम फिर के वापस यहाँ, और ये यहाँ पे इधर उधर मस्त। ठीक है, इसको कोई टेंशन नहीं है। तो भैया जहाँ से स्टार्ट किया वहीं पे घूम के वापस आ गया, समझ रहे हो ना। अब देखो एरोमेटिक कंपाउंड, एरोमेटिक कंपाउंड क्या होते हैं, नॉन एरोमेटिक कंपाउंड क्या होते हैं, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड क्या होते हैं, ये सारे सॉल्यूशन देगा तेरे को एक चाचा जिसका नाम है हकल चाचा। ठीक है, इसने एक रूल दिया था दैट इज huckel rule, और ये रूल जो है क्लास इलेवंथ में बहुत कॉमन सा रूल है, कौन एरोमेटिक है, कौन एंटी एरोमेटिक है, कौन नॉन एरोमेटिक है, उसके ऑर्डर भी बताते थे हम। ठीक है, क्लास इलेवंथ में organic chemistry में। तो जिसने नहीं पढ़ी टेंशन मत लो, यहाँ पे भी काम आने वाली नहीं है। आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत, that is structure of benzene. क्या समझते हो आप benzene से? सर benzene से मैं ये समझता हूँ, एक सेकंड बना के दिखा देता हूँ। सर एक तो ये वाली benzene मेरे को पता है कि हाँ benzene ऐसे होती है। सर एक ये मेरे को पता है कि डंडे लगाने अंदर ये benzene होती है। ठीक है, यही पता है आपको। पर मैं बताता हूँ स्ट्रक्चर ऑफ benzene तीन तरीके से, एक तो केचुले स्ट्रक्चर, एक केमिकल स्ट्रक्चर और एक रेजोनेंस। सर ये कैसा नाम है, केची जैसा, हाँ भाई केचुले, ठीक है, याद रखना पड़ेगा, केचुले स्ट्रक्चर, केमिकल स्ट्रक्चर और रेजोनेंस। चलो एक एक करके तीनों स्ट्रक्चर देखते हैं benzene की।
सबसे पहले जो है तू डंडे बनाता है ना, ये एक्चुअली में क्या है, केचुले स्ट्रक्चर है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे नंबरिंग करते हैं, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पाँच कार्बन, छः कार्बन, ठीक है। तो ये पहला कार्बन और ये छठा कार्बन दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। इस स्ट्रक्चर को केचुले स्ट्रक्चर क्यों बोलते हैं, क्योंकि सबसे पहले इस स्ट्रक्चर के बारे में बताया था केचुले नाम के साइंटिस्ट ने, इसलिए स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम केचुले स्ट्रक्चर। अभी क्या होता है, मेहनत कोई और करता है और जो फल कोई और ले जाता है। पहले क्या होता था, जिसने जो स्ट्रक्चर डिस्कवर करी है उसी का नाम आएगा, ठीक है, समझ रहे हो। अभी तो बायो पायरेसी हो जाती है। चलो आगे चलते हैं, केचुले भैया इस बारे में क्या बोल के गए, और केचुले भैया बोल के गए कि फर्स्ट कार्बन और सिक्स कार्बन जो है आपस में जुड़े रहते हैं, हमने देख लिया, ठीक है। केचुले भैया बोले कि benzene जो है साइक्लिक कंपाउंड है, अभी हमने देख लिया, जहाँ से चले थे वहीं पे घूम के वापस आ गए, ठीक है। एरोमेटिक होता है, हकल भैया बोल के भी गए थे कि benzene क्या होता है, एरोमेटिक होता है। तो केचुले भैया बोले कि benzene साइक्लिक कंपाउंड है, एरोमेटिक है, छः मेंबर की रिंग है, और क्या होता है, फर्स्ट कार्बन और सिक्स कार्बन जो है आपस में जुड़ा होता है। तो ये सब आपको लिखना है केचुले के बारे में। अब देखो केमिकल स्ट्रक्चर कुछ नहीं है, खोल खोल के बना दो। जैसे ये कार्बन लिख दिया, carbon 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 carbon, ठीक है। जहाँ डबल बॉन्ड है वहाँ डबल बॉन्ड लगा दो, same as it is structure है। देखो जहाँ डबल बॉन्ड है वहाँ डबल बॉन्ड लगा दिए और सारे कार्बन के पास मैंने हाइड्रोजन लगा दिए और तो कुछ नहीं करा, ठीक है। तो खोल के यहाँ पे मैंने स्ट्रक्चर बना दी और कुछ भी नहीं, नंबर स्टार्ट कर लिया मैंने one two three four five six, ठीक है, छः कार्बन होते हैं। अब केमिकल स्ट्रक्चर के बारे में आपको क्या लिखना है कि इसका केमिकल फॉर्मूला क्या है, C six S six benzene का यही होता है। और कार्बन का एटॉमिक वेट क्या होता है, ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेल्व इंटू सिक्स होता है सेवेंटी टू, और सेवेंटी टू प्लस सिक्स होता है सेवेंटी एट, तो इसका मोलिकुलर वेट क्या आ गया, सेवेंटी एट। अब जो ये स्ट्रक्चर है, देखो ध्यान से स्ट्रक्चर देख लो एक बार, ठीक है। इस स्ट्रक्चर में सी वन सी टू के बीच में, सी थ्री सी फोर के बीच में और सी फाइव सी सिक्स के बीच में होता है पाई बॉन्ड। पाई बॉन्ड मतलब डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। और सी टू सी थ्री के बीच में, सी फोर सी फाइव के बीच में और सी सिक्स सी वन के बीच में होता है सिग्मा बॉन्ड। सिग्मा बॉन्ड मतलब सिंगल बॉन्ड, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो आप ऊपर सी वन सी टू के बीच में क्या है, डबल बॉन्ड, ये यहाँ पे दिखा रखा है आपको, ये रहा डबल बॉन्ड, एक ये डबल बॉन्ड, एक ये डबल बॉन्ड, ठीक है। और बाकी जो भी सिंगल बॉन्ड है वन और सिक्स के बीच में सिंगल, फोर और फाइव के बीच में सिंगल, ठीक है, टू और थ्री के बीच में सिंगल। तो ये सिंगल डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड को हम बोलेंगे पाई बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड को हम बोलेंगे सिग्मा बॉन्ड। टोटल ट्वेल्व सिग्मा और थ्री पाई बॉन्ड होते हैं, ठीक है। तो benzene में अगर कोई पूछे कितने सिग्मा कितने पाई, ट्वेल्व सिग्मा थ्री पाई, ठीक है। आगे देखते हैं और क्या क्या लिख सकते हैं हम केमिकल स्ट्रक्चर में। तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि benzene में जितने भी कार्बन होते हैं, ठीक है, सारे के सारे कैसे होते हैं, एस पी टू हाइब्रिडाइज, जिसका बॉन्ड एंगल होता है वन ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। तो सर आपको कैसे पता लगा कि सारे के सारे एस पी टू हाइब्रिडाइज है? भाई जिसको हाइब्रिडाइजेशन निकालना नहीं आता है, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है हाइब्रिडाइजेशन की, जाके सीख लेना, ठीक है। तो benzene में जितने भी कार्बन है सारे एस पी टू हाइब्रिडाइज है और कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड एंगल होता है यहाँ पे वन ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। ये आप केमिकल स्ट्रक्चर में लिख सकते हो। और क्या क्या लिख सकते हो आप, देखो यहाँ मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे आप बॉन्ड एंगल लिख सकते हो कि सी वन सी टू के बीच में बॉन्ड एंगल कितना है, वन पॉइंट फाइव फोर एंगस्ट्रॉन्ग, और सी टू और सी थ्री के बीच में बॉन्ड एंगल कितना है, वन पॉइंट थ्री फोर एंगस्ट्रॉन्ग।
ठीक है, तो ये आप लिख सकते हो। तो ये हो गया आपका केमिकल स्ट्रक्चर। आगे हम कंटिन्यू करेंगे रेजोनेंस स्ट्रक्चर के साथ, और रेजोनेंस स्ट्रक्चर में आपको इतनी सी बात याद रखनी है, इलेक्ट्रॉन शिफ्टिंग, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का शिफ्टिंग होगा, ठीक। मान लो यहाँ पे डबल बॉन्ड है तो ये शिफ्ट होकर यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर डबल बॉन्ड है तो ये शिफ्ट होकर यहाँ पर आ जाएगा। देखो मैंने एरो करके दिखा रखा है, ठीक है। तो ये जब शिफ्टिंग होगी तो कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनेगा, डबल बॉन्ड सारे शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक। अब अगर मैं वापस शिफ्टिंग करूँ इनकी, यहाँ से ये यहाँ पे करूँ, यहाँ से यहाँ पे करूँ, यहाँ से यहाँ पे करूँ, तो सेम ये वापस स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग होती रहती है। आपने घर में पंखा देखा होगा, ठीक है, ये पंखा है मान लो, पंखे की आपने एक सेकेंड, आपने घर में पंखा देखा होगा, पंखे की आपने तीन पंखुड़ी देखी होगी इतनी, ठीक है। अब ये जब धीरे धीरे घूमती है तो आपको तीनों अलग अलग दिखती है, दिखती है, ठीक है। पर ये जब तेज़ घूमने लग जाएगी तो आपको क्या दिखेगी, ये सर्कल तेज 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 अगर घूमेगी तो क्या दिखेगी आपको, ये सर्कल। वैसे ही ये अगर बॉन्ड जो है तेज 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 घूमेंगे तो ये आपको अंदर रिंग दिखेगी, इसलिए हम रिंग लगाते हैं, ठीक है। तो रिंग वाला अलग कंसेप्ट है, रिंग वाले कंसेप्ट को हम बोलते हैं रेजोनेंस। अगर सिर्फ रिंग ना लगाएं और डंडे लगाएं, मतलब बॉन्ड लगाएं, तो उसको हम बोलेंगे कैचुअल है। और ये केमिकल स्ट्रक्चर तो खैर अलग ही है, सारे कार्बन खोल के डबल बॉन्ड दिखाओ, सिग्मा बॉन्ड दिखाओ, ठीक है। तो ये रेजोनेंस स्ट्रक्चर इस तरीके से आप समझ सकते हो, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होते रहते हैं। फैन का एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया है, ठीक है। तो ये कैचुअल स्ट्रक्चर हो गया, ठीक, ये केमिकल हो गया और ये रेजोनेंस हो गया। अब देखो फैन फॉलोइंग वाला एग्जाम्पल दे दिया, और ये मैंने तुम्हारा मूड सही करने के लिए बनाया है, देख लो, हंस लो इसको देख के, ठीक है। वैसे कोई बोरियत टॉपिक है नहीं जो हंसने की ज़रूरत है। अब देखो benzene डेरिवेटिव, मतलब आप दूध से दही बना लेते हो, दूध से आप खीर बना लेते हो, दूध से आप चाय बना लेते हो, वैसे आप benzene से क्या क्या बना सकते हो, that is known as benzene derivative. मतलब आप हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दो और अदर ग्रुप अटैच करते जाओ, इसी को हम क्या बोलेंगे, benzene डेरिवेटिव। मतलब हाइड्रोजन को रिप्लेस करते जाओ, अदर ग्रुप को अटैच करते जाओ, ठीक है। जैसे मान लो ये सी सिक्स एच सिक्स का स्ट्रक्चर है, ये benzene है, ठीक है। अब यहाँ पे हाइड्रोजन अटैच था, इस हाइड्रोजन को मैंने रिप्लेस कर दिया, और रिप्लेस किया किससे, अगर मान लो मैं हाइड्रोजन को रिप्लेस करता हूँ, एक हाइड्रोजन को मैं रिप्लेस करता हूँ तो उसको बोलते हैं मोनो सब्सटीट्यूशन डेरिवेटिव, ठीक है। और अगर मैं रिप्लेस करता हूँ सी एच थ्री से, तो benzene के ऊपर अगर सी एच थ्री होगा तो उसको हम क्या बोलते हैं, टोलिन। benzene के ऊपर अगर ओ एच होगा तो उसको हम बोलते हैं फिनोल। benzene के ऊपर अगर एन ओ टू होगा यहाँ पे तो उसको बोलेंगे नाइट्रोबेंजीन। एन एच टू होगा तो बोलेंगे एनिलिन, और सी एच ओ होगा तो बोलेंगे बेंजेल्डिहाइड। बड़ी कॉमन सी बातें हैं, टेंथ इलेवंथ की बातें हैं, ठीक है। कोई ज़्यादा एक्सप्लेन करने की बातें नहीं है कि भैया benzene के ऊपर एक हाइड्रोजन था उसको हटा दिया और कोई और ग्रुप आके अटैच हो गया, मान लो सी एच थ्री हुआ तो टोलिन, ओ एच हुआ तो फिनोल, एन ओ टू हुआ तो नाइट्रोबेंजीन, एन एच टू हुआ तो एनिलिन, और सी एच ओ हुआ तो बेंजेल्डिहाइड। तो जिसको लिखना है वो लिख सकता है, कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है यहाँ पे। अब देखो अगर दो हाइड्रोजन रिप्लेस हुए, अपन ने एक हाइड्रोजन रिप्लेस किया था, अब अगर दो हाइड्रोजन रिप्लेस हुए तो उसको हम बोलेंगे डाई सब्स्टिट्यूशन डेरिवेटिव, ठीक है। इसमें क्या होगा, एक हाइड्रोजन यहाँ का रिप्लेस हो गया, एक हाइड्रोजन यहाँ का, यहाँ का, यहाँ का, यहाँ का, यहाँ का, ठीक है। तो दो ग्रुप आके अटैच हो गए। अब देखो यहाँ पे आगे एक टर्म दे रखी है, दैट इज की कार्बन। तो क्या होता है की कार्बन, जिसकी साइज बड़ी होती है। मान लो यहाँ पे सी एच ओ है, यहाँ पे सी एल है, ठीक है। तो साइज किसकी बड़ी है, सी एच ओ की बड़ी है, तो ये हो गया की कार्बन, ठीक। अब की कार्बन के जस्ट पास वाली पोजीशन को हम बोलते हैं ऑर्थो पोजीशन, तो ये ऑर्थो पोजीशन, ये भी ऑर्थो पोजीशन, ठीक है।
फिर ये नीचे आती है ये होती है मेटा पोजीशन, और फिर जो सबसे नीचे आती है ये होती है पेरा पोजीशन। ये देखो ऑर्थो ऑर्थो, मेटा मेटा और पेरा पोजीशन, ठीक। ये कब होगा, जब की कार्बन आपका ये वाला है, ठीक है। अब देखो नीचे एग्जाम्पल दे रखा है, की एटम मतलब जिसका ग्रुप बड़ा हो, ठीक है, वही की एटम हो गया हमारा। अब जैसे मान लो की एटम हमारा वाई है इस बार, ठीक है, तो वाई के पास वाला क्या हो गया, ऑर्थो ऑर्थो, वाई से दूर वाला क्या हो गया, मेटा मेटा, और जो आखिरी क्या हो गया वो पेरा, मतलब ऑर्थो ऑर्थो, मेटा मेटा और पेरा। इस तरह से मतलब की एटम डिपेंड करता है कि कहाँ पर है। मान लो की एटम अगर यहाँ पर है तो यहाँ से ऑर्थो, यहाँ पे मेटा, ठीक है, पर की एटम कहाँ पर है, की एटम यहाँ पर है, तो यहाँ से डिसाइड करेंगे ऑर्थो ऑर्थो, ये ऑर्थो ऑर्थो, मेटा मेटा और पेरा पोजीशन, ठीक है। चलो एग्जाम्पल करके देखते हैं, तुम्हें समझ में आ जाएगा। जैसे benzene दे रखा है, benzene के ऊपर सी एच थ्री लगा रखा है और इधर साइड में ओ एच लिखा हुआ है, ठीक है। benzene के ऊपर सी एच थ्री अपन पहले देख के आए, इसको बोलते हैं हम टोलिन, ठीक है। अब यहाँ पे ग्रुप कौन सा बड़ा है, ओ एच ग्रुप बड़ा है, तो ओ एच बड़ा है तो यहाँ से स्टार्ट होगी ऑर्थो की, ये ऑर्थो ऑर्थो, ये मेटा मेटा और ये क्या हो गया पेरा। तो इसका नाम कैसे लिखोगे आप, मेटा मिथाइल। मेटा पे क्या अटैच है, देखो ऑर्थो पे तो कुछ अटैच नहीं है, मेटा पे अटैच है मिथाइल ग्रुप, ठीक है, तो मेटा मिथाइल फिनॉल। तो चलो एक और एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे benzene के ऊपर सी एच ओ लगा है और साइड में जो है क्लोरीन अटैच है, ठीक है। अब साइज में कौन बड़ा है सर, साइज में सी एच ओ बड़ा है और क्लोरीन जो है छोटा है, मतलब सी एच ओ जो हो गया वो की एलिमेंट हो गया, की एटम हो गया, और की एटम के जस्ट पास वाली पोजीशन को आपने बोला ऑर्थो, उससे दूर वाली को आपने बोला मेटा, और सबसे दूर वाली को आपने बोला पेरा, ठीक है। और मेटा पे जो यहाँ पर सर क्लोरो ग्रुप अटैच है, तो यहाँ पे हम बोलेंगे मेटा क्लोरो, और benzene के ऊपर सी एच ओ को हम बोलते हैं बेंजल्डिहाइड, इसका नाम हो जाएगा मेटा क्लोरो बेंजल्डिहाइड, ठीक है। ये जो एल है इसको इग्नोर करना है, गलती से लिखा हुआ है यहाँ पे मेटा क्लोरो बेंजल्डिहाइड, ठीक। चलो अगला एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है सी डब्ल्यू एच, यहाँ पे लिखा हुआ है ओ एच, और आपको पता है कि सी डब्ल्यू एच जो है बड़ा ग्रुप होता है और बड़े ग्रुप के जस्ट पास वाली पोजीशन हो गई ऑर्थो, ठीक है। तो ये ऑर्थो ऑर्थो, ये मेटा मेटा और सबसे दूर हो गया पेरा। तो पेरा पे यहाँ पे क्या है, हाइड्रोक्सी ग्रुप अटैच है, तो पेरा हाइड्रोक्सी, और benzene के ऊपर सी डब्ल्यू एच को हम बोलते हैं बेंजोइक एसिड, तो क्या बोलोगे, पेरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड। तो सीधी सादी नॉमेनक्लेचर है, ध्यान रखना। अब देखो पोली सब्स्टिट्यूएट, ठीक है, तो आपने देखा मोनो सब्स्टिट्यूएट जिसमें एक हाइड्रोजन रिप्लेस हो रहा था, आपने देखा डाई सब्स्टिट्यूएट जिसमें दो हाइड्रोजन रिप्लेस हो रहे थे। अब आप देखोगे पोली सब्स्टिट्यूएट जिसमें दो से ज़्यादा हाइड्रोजन जो है रिप्लेस हो जाते हैं, ठीक है, इसलिए हम इसको बोलते हैं पोली सब्स्टिट्यूशन डेरिवेटिव, ठीक। तो चलो यहाँ पे एग्जांपल देख लेते हैं। सबसे पहला एग्जांपल यहाँ पे दे रखा है benzene के ऊपर ओ एच, benzene के पास सी एच थ्री और benzene के पास सी एल। तो इन सब में साइज सबसे ज़्यादा होती है ओ एच की, इसलिए हम इसको बोलते हैं की एटम, ठीक है। और मैंने बोला जो की एटम है उसके जस्ट पास वाली पोजीशन होगी ऑर्थो पोजीशन, उससे दूर वाली मेटा पोजीशन और सबसे दूर वाली होगी पेरा पोजीशन। तो चलो लाइन से चलते हैं। ऑर्थो पे क्या अटैच है, methyl group, ortho methyl. Para पे क्या अटैच है, क्लोरो ग्रुप, पेरा क्लोरो। और benzene के ऊपर ओ एच को हम बोलते हैं फिनॉल, तो नाम हो जाएगा ऑर्थो मिथाइल पेरा क्लोरो फिनॉल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने चार रिप्लेस कर दिए, एक दो तीन चार, चार हाइड्रोजन रिप्लेस कर दिए। अब देखो यहाँ पे की एलिमेंट कौन सा है, सी एच ओ, क्योंकि सबसे ज़्यादा साइज इसी की है, ठीक है।
तो की एलिमेंट ये है, तो ये हो गया ऑर्थो ऑर्थो पास वाले, फिर दूर वाले हो गए मेटा मेटा, और फिर ये क्या हो गया पेरा, ठीक। तो इसका नाम कैसे रखोगे आप, सबसे पहले लिखो डाई ऑर्थो क्लोरो, क्योंकि यहाँ पे ऑर्थो पे कितने क्लोरो हैं, दो, तो डाई ऑर्थो क्लोरो, ठीक है। पेरा पे क्या है, हाइड्रोक्सी ग्रुप, तो di ortho chloro para hydroxy और benzene के ऊपर सी एच ओ, उसको हम बोलते हैं बेंजेल्डिहाइड, ठीक है। तो di ortho chloro para hydroxy benzaldehyde. अब देखो अगला नाम क्या है, यहाँ पे मैंने सारे हाइड्रोजन रिप्लेस कर दिए, एक दो तीन चार पाँच, और ये भी रिप्लेस वाला ही है छः, तो छः हाइड्रोजन मैंने यहाँ पे छः के छः ही रिप्लेस कर दिए, क्योंकि यहाँ पे क्या चल रहा है, पॉली सब्स्टिट्यूएट, ठीक है। अब जब सी डब्ल्यू एच सबसे ज़्यादा है साइज में, तो सी डब्ल्यू एच से हम स्टार्ट करेंगे, तो ये हो गया ऑर्थो, ये हो गया मेटा, ये हो गया पेरा, ये हो गया ऑर्थो, ये हो गया मेटा, और ये हो गया पेरा का पेरा। तो देखो डाई ऑर्थो, ठीक है, di meta, di ortho, di meta और एक पेरा पे क्या है, पेंटाक्लोरो। एक नहीं है, दो नहीं है, तीन नहीं है, चार नहीं है, पूरे कितने हैं, पाँच, इसलिए लिख रहा हूँ मैं पेंटाक्लोरो। तो डाई तो ऑर्थो पे, डाई मेटा पे, एक पेरा पे, पेंटाक्लोरो, और benzene के ऊपर सी डब्ल्यू एच जिसको बोलते हैं बेंजोइक एसिड। तो इस तरीके से आप नॉमेनक्लेचर कर सकते हो, बड़े कॉमन से नॉमेनक्लेचर होते हैं, ठीक है। तो ये था आपका बेसिक इंट्रोडक्शन benzene और उसके डेरिवेटिव को लेके। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you.